साजित खान के बाहर जाने से घर वाले ही नहीं बलकि जनता भी हो गई है इमोशनल जी यहां क्या है पुरी अपडेट आईए आपको बताते हैं इस वीडियो में नमस्कार मैं हूँ जोती पार्ठक और आप देख रहे हैं फीफा फोल्स जैसे कि आप सभी जानते हैं कि एक ताजा प्रोमो आया है जिसमें जो साजित खानम की मिनिमम गारंटी जो है वो खतम होने के चलते अब वो घर से बाहर जा रहे हैं और बहुत ने अनौंसमेंट कर दिया घर के अंदर और वो सभी से मैरे से जो भी कुछ गलती होगे जोभी मैंने कुछ गलत किया होगा मुझे माफ कर देना फिर सभी नहीं वोलता हुआ फिर सभी ना कि वोटिंग के आधार पर जो कि कुछ audience को ये बिलकुल सही नहीं लग रहा है कि वोटिंग के आधार पर निकलना चाहिए अब्दू भी निकल गए और हमने देखा कि अब्दू के जाने से कितना अफेक्टेड है शिव निमृत एंसी स्टैन सुमौल टीना भी यहां तक की सबसे जादा है अब आपको बता दू कि प्रोमो के नीचे जनता क्या कुछ कॉमेंट करी है एक का कहना है कि never liked Sajid Khan but can't deny the fact that they need a personality like him in the show as well to balance it out a villain is always hated but a movie can never be complete without him feeling so bad for Shiv and Stan yeah they really loved Abdu and Sajid it's hard to see Stan and Shiv feeling helpless लोगो को कही ने कही शिव और स्टैन पर यह रहा है कि मतलब पहले अब्दू गया है फिर एके बाद एक जटका मिला अब्दू पर साजिद तर एक का कहना है कि I felt bad for Shiv's stand they really loved Abdu and Sajid we never liked Sajid only because of privileges BB gave to him but otherwise he was a super player player and made this season memorable after really after season 13 season 16 will be memorized mesmerizing season missing all the contestants आज Sajid की journey देखकर रोना आ गया तो सोचो जब यह season end होगा तो कितना रोना आएगा फिर लोग कही ना कहीं emotional हो रहे हैं साजिद को लेकर और कुछ लोग हैं जो बिलकुल भी emotionally हो रहे हैं खुश हो रहे हैं आप भी बताईए साजिद खान के exit से आप कि क्या कुछ emotions हैं आप खुश हैं या फिर आपको भी बुड़ा लग रहा है बतादीजे comment section में और देख तरे अफीफा पूस इसे तरीके के updates के लिए